और भगवान ये भी चर्चा की है कि कैसे, किस प्रकार से हम इस Kaamrog जो है, Kaamrog से कैसे बच सकते हैं, हमारे जो दूषित मन है, दूषित बुद्धि है, दूषित चेतना है, उसको कैसे ठीक करें, और उनको सही करने का भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए पहले देहात्म बुद्धि से ऊपर उठना पड़ेगा। देहात्म बुद्धि क्या होता है? कफ पीत वात, कफ वात और पीत से बना हुआ शरीर है, और उसमें क्या कर रहा हूँ? आत्मबुद्धि कर रहा हूँ। शोधि कलत्राय देशु, अपने बुद्धि कहाँ लगाइए? अपने शोधि सजनों में, रिलेटिव्स में। तो हमारे पास बुद्धि, भगवान बुद्धि कैसे देते हैं हम सबको? ददामी बुद्धि योगम तम, गुरु साधु और शास्त्रों के माध्यम से भगवान हमें बुद्धि प्रदान करते हैं, क्योंकि हर कोई स्वयं भगवान श्री Krishna से प्रत्यक्ष बुद्धि प्राप्त नहीं कर सकता, इतना क्वालिटी लेवल में पहुंचा नहीं है हर कोई जीव मनुष्य कि भगवान से प्रत्यक्ष संबंध बना के ज्ञान प्राप्त कर सके, बुद्धि प्राप्त कर सके। लेकिन अगर आपने कोई मनुष्य अपने बुद्धि पे, मन पे, वाणी पे, इंद्रिया पे काबू पा ली है, कंट्रोल कर लिया है, तो भगवान श्री Krishna Bhagavad Gita में कह रहे हैं कि वो व्यक्ति मेरे तक पहुंच सकता है, परमात्मा तक पहुंच सकता है। कैसे? जब अपने मन के ऊपर विजय प्राप्त कर लेंगे। जब कोई मनुष्य अपने मन, बुद्धि, वाणी, इंद्रिय के ऊपर विजय प्राप्त कर लेगा, कंट्रोल कर लेगा, तब परमात्मा के साथ, भगवान के साथ उसका संबंध स्थापित हो जाएगा। और अगर किसी मनुष्य या किसी भक्त का जिस दिन परमात्मा के साथ, भगवान के साथ संबंध स्थापित हो गया, तब उसका भजन भक्ति कैसे होगा? दृढ़ बढ़ता, दृढ़ता के साथ, एकदम स्मूथ मक्खन बटर की तरह उसकी भजन होगा। कोई बाधा, कोई अड़चन, कोई अनर्थ निवृत्ति हो जाएगा पूरी उसके हृदय का। कि जब पाप की बीच, पाप की प्रवृत्ति, पाप करने की इच्छा, कलुष पूरी मिट जाएंगे हमारे अंदर से, तब जाके हमारे आध्यात्मिक जीवन, भजन की जो भक्ति की जीवन शुरू होगा। परमात्मा से साक्षात आपकी संबंध स्थापित हो जाएगा। आपके हृदय में जो बैठा हुआ परमात्मा का जो वाणी है, प्रत्यक्ष सुन पाएंगे आप। परमात्मा जो होता है, चैत्य गुरु होता है एक, जो हृदय में बैठे हैं, वो पुकार देता है, तब उनको सुन पाएंगे। अगर कोई परमात्मा को, चैत्य गुरु को नहीं सुन पा रहा है, उस लेवल में नहीं पहुंचा है, अपने मन, इंद्रिय और वाणी पे उनका कंट्रोल नहीं है, मन भटकता है, बुद्धि चंचल है, यह हुआ कुछ भी कार्य करते रहते हैं, मन, बुद्धि, इंद्रिया, वाणी उनके कंट्रोल में नहीं है, तो वही परमात्मा का वाणी हम किन के माध्यम से सुनते हैं? गुरु के माध्यम से, साधुओं के माध्यम से, शास्त्रों के माध्यम से, कि परमात्मा क्या चाहते हैं हमसे, भगवान श्री Krishna क्या चाहते हैं हमसे, ये साधु बताते हैं, शास्त्र बताते हैं, गुरु बताते हैं, spiritual master, scriptures, devotee association से हमें पता लगता है कि वो जो परमात्मा है हमसे क्या चाहता है। तो ये भगवान से बुद्धि प्राप्त करने का एक तरीका है। तो अगर Kaamrog से बचना है तो भगवान ने दिया है, वर्णन किया है Bhagavad Gita में। तो पहले तो हमारी जो पॉल्यूटेड इंटेलिजेंस है उसको ओवरकम करना पड़ेगा। तो दो प्रकार की इंटेलिजेंस होता है, एक मटेरियल लेवल पर, एक स्पिरिचुअल लेवल पर। एक मटेरियल इंटेलिजेंस होता है, एक स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस होता है। तो ये जो मटेरियल इंटेलिजेंस है, भौतिक नॉलेज है, भौतिक ज्ञान है, बुद्धि है, इसको कैसे आध्यात्मिक किया जाए, कैसे स्पिरिचुअलाइज किया जाए। जब हम गुरु साधु शास्त्र के मार्गदर्शन पे चलने लग जाएंगे, उनको फॉलो करेंगे, तो तब जाके हमारे जो इंटेलिजेंस है, बुद्धि है, वो प्यूरिफाई होता है। तो स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस प्राप्त होता है। कैसे प्राप्त होता है, कैसे गेन करते हैं हम? डिवाइन नॉलेज के द्वारा, आध्यात्मिक नॉलेज, स्पिरिचुअल नॉलेज के द्वारा, दिव्य ज्ञान, ट्रांसेंडेंटल नॉलेज। तो दिव्य ज्ञान के द्वारा, ट्रांसेंडेंटल नॉलेज के द्वारा क्या होता है, हमारे अज्ञानता जो है उसकी क्षति होता है, अज्ञानता नष्ट होता है। इसी को इनिशिएशन कहते हैं, दीक्षा कहते हैं। इनिशिएट Devotee जो होते हैं उनकी अज्ञानता दूर होता है उस वजह से। तो उस प्रकार से हमारी अज्ञानता नष्ट होता है, हम आध्यात्मिक बुद्धि की चेतना से ऊपर उठते हैं और धीरे धीरे जो क्या होता है, हमारी इंद्रियां, मन और बुद्धि शुद्ध होने लगता है। और ये सब तीन जब शुद्ध होता है तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारी जो चेतना है वो भी शुद्ध हो रहा है, वो भी प्यूरिफाई हो रहा है। हमारे जो चित्त है, हृदय है, उसको प्यूरिफाई कर रहा है। हमारे जो कॉन्शियस है, कॉन्शियसनेस, वो प्यूरिफाई हो रहा है। तो साफ साफ कहने का मतलब कि आध्यात्मिक जो ज्ञान है, दिव्य ज्ञान है, आध्यात्मिक नॉलेज, डिवाइन नॉलेज, शास्त्रीय का ज्ञान, ये प्राप्त करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आवश्यक है। इसलिए भगवान श्री Krishna Bhagavad Gita में क्या बोल रहे हैं कि जब तक हम शास्त्रों की अवहेलना करेंगे, नहीं मानेंगे शास्त्रों को, तो क्या होगा, हमें सिद्धि नहीं मिलेंगी, संतुष्ट नहीं होंगे हम। शास्त्रों का अध्ययन नहीं करेंगे, पढ़ेंगे नहीं, श्रवण नहीं करेंगे, कथा नहीं सुनेंगे, तो सुख नहीं मिलेगा, सिद्धि नहीं प्राप्त होगी। हर कोई व्यक्ति इस संसार में सुखी होना चाहता है, सुख प्राप्त करना चाहता है, लेकिन उनके जीवन में सुख नहीं है। उनके जीवन में जो सुख है वो सूखा है, सूख चुका है, जो सुख वो सूख गया है, ड्राई हो गया है। तो क्या मतलब कि ये जो हमारी दूषित बुद्धि है उसको शुद्ध करने के लिए, प्यूरिफाई करने के लिए स्क्रिप्चर्स रीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, शास्त्रों की अध्ययन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जब किसी व्यक्ति का बुद्धि शुद्ध हो जाएगा, चेतना शुद्ध हो जाएगा, तो उसको सही डायरेक्शन मिलेगा, उसको पता लगेगा कि ये मनुष्य जीवन का लक्ष्य क्या है हमारे, what is the purpose of this human life. तो दूषित बुद्धि जो होता है क्या होता है, हमें Kaamrog में फंसा के रखता है, हमेशा गुणों में, जो गुण है उनके आबध्य में काम कराएगी। और इसमें क्या होता है, जब गुणों की मोड्स की अंडर में हम काम करते हैं तो समझ नहीं पाते हैं कि हमारे किस में भला है, और इस प्रकार से वो भव बंधन में फंस जाता है, चंगुल में फंसता है इस संसार के। और इस दूषित बुद्धि का कारण क्या होता है, जब हमारी चेतना बुद्धि दूषित होता है, इसका कारण भोग ऐश्वर्य प्रसक्तानाम तया पहारित चेतसाम व्यवसायत्मिका बुद्धि समाधावु न विधीयते। कि जब भोग ऐश्वर्यों में हमारी आसक्ति बने रहेगी, भोग विलास में, इंद्रिय तृप्ति में, काम वासना में लिप्त रहेंगे, पड़े रहेंगे, लगे रहेंगे, तब तक हमारी बुद्धि शुद्ध नहीं होगी, हमारी बुद्धि दूषित रहेगा। ये जो हमारी इंद्रिया है, जब तक हम भगवान की श्री Krishna की सेवा में नहीं लगाते हैं तब तक हमारी बुद्धि शुद्ध नहीं होने वाला है।